My friends, you have a joyous day created by the Lord for you today. We're going to sit and listen to Him on what He promises. And let's receive it as per Psalm 16.5. The Lord is my chosen portion and my cup. You hold my lot. This verse says, God is our portion. In Him is our entire lot. All our entire inheritance that we need to receive for our life is within Him. So choose Him first as your portion. इसलिए पहले उसको अपने भाग की रूप में चुने. रभू, आप मेरा पूरा भाग है. मुझे बस आप ही चाहिए. मुझे जो भी चाहिए, वो आप में ही चुपे है. जैसे आप सारी महत्पून जानकारियों को एक ड्राइब में डाल कर किसी को भेजते हैं. और उसे प्राप्त करने के लिए उसे उस ड्राइब से होकर की जाना होगा. और आप जितनी भाली बातों को खोज रहे हैं, वो सारे परमेश्वर के उस बड़े भाग में चुपे हैं. मेरे दादा, डॉक्टर डीजस दिनाकरण, पवितरात्मा के नवरदानों के लिए परमेश्वर के पीछे भाग रहे थे. वे ये वरदान चाहते थे ताकि वो सामर्त के साथ सेवा कर सके. और उनके लिए निरंतर प्रारत्न में थे. वो उनकी लालसा रखते थे. और एक दिन परमेश्वर, एक लाज की कनभवोग के द्वारा से उने अपने पास ले गए. सरसामर्थी परमेशर के सामने पोईतराप्मों ने ले गया उसके सिहासन के सन्म और उस उस्थान में परमेशर की महमा में उपस्तिती भरीवी थी वो हमारे वर्णन से बाहर किसी महमा थी और वे उससे अभी भूत हो रहे थे और तब परमेश्वर के सिहासन से एक आवाज आई तो मैं क्या चाहिए और वो जो थी गुञने लगी और उसके हृदय से टकराई और वो कहते हैं कि बै उसे आज भी सुन सकता हूँ कई रातों को मैं सो नहीं सका एक गरच दी ही वे आवाज और पवित्रातमान उसे कहा कि वो उसके नौवरदानों को मांग ले और तब परमेश्वर ने कहा कि तुम्हें नवरदान चाहिए और तब पवित्रातमान उसे कहा कि जहें परभू मैं आपको चाहता हूँ और उन्हें कहा प्रभु मैं आपको चाहता है और तब उन्हें लगा कि जिस आकृती को वो देख रहे थे वो मानों हसने लग गई वो मुस्कुरा रहे थे प्रभु जो थे खुश थे क्योंकि मेरे दादर ने सबसे बढ़ करके उस प्रभु परमेश्वर खुजुना था वरदानों से भी बढ़ करके उन्हें चुना था परमेश्वर आपका चुना भुआ भाग है और उन्हें ही आपकी सारी विरासत है उसे चून लें और आप सब कुछ पा जाएंगे आप प्रभु के लिए रोएं प्रभु जी मेरी किसी भी घटी से मैं बढ़ करके आपकु मैं सब कुछ पा जाओंगा आमें चैल बढ़ आउन तो हैं और प्रभु को स्विकार हैं ओ लविए प्रेमी पिता जी अपने संतानों के हिर्दे में आ जाएं स्वामी हम कहते हैं आप हमारा भाग हैं आप ही हमारा कटो रह हैं आप हमें सब चीज से भर दें प्रभु सब क प्रभु मैं आपको स्विकारते हैं हमारे हिर्दे में आ करके आप हमें धर्मी बना दें प्रभु आपके आनंद से हमें भर दें अपनी उपस्तिति से भर दें हमारे हिर्दे को संतुष्ट करें प्रभु हमारे जीवन को संतुष्ट करें जब आप आएंगे हमारे पास और जो कुछ आपके संतानों ने म भागा आप उसे उन्हें दे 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 प्रभजी उनैं वो आशिष में बहने लगें हर एक भली चीजां उनके जीवन में आ जाएँ उनके मार जो हैं भरे पी और आशिष में दीवाद स्वामी परमेश्वर की आशिश आपके जीवन में वरस दे उसका धनिवाद करें पीश्यू के नाम में आमीन प्रभू को पहले नूड़ते वे आपने उसको प्रसंद किया है मेरे मित्रों अब वो ऐसा करेगा कि उसकी योजना के अंसार आप सब कुछ पा जाएं आप सब को पानिवाद करें